यह फेफड़ों को मजबूत करने और सांस लेने की क्षमता में सुधार करने के लिए भी कहा जाता है। तंत्रिका तंत्र माना जाता है कि लापीस लाजुली विश्राम को बढ़ावा देता है और चिंता को कम करता है, तंत्रिका तंत्र को शांत करता है और तनाव के स्तर को कम करता है। यह नींद की गुणवत्ता बढ़ाने, अनिद्रा से निपटने और आरामदायक नींद को बढ़ावा देने के लिए भी कहा जाता है। यह बृहस्पति ग्रह द्वारा शासित है, इसलिए यदि आपकी कुंडली में इस ग्रह का नकारात्मक प्रभाव है तो आपको यह रत्न धारण करना चाहिए। यह नकारात्मक प्रभावों को निष्क्रिय कर देगा। दरअसल यदि आपका जन्म वृषभ, तुला, धनु या मकर राशि में हुआ है तो आप लापीस लाजुली रत्न धारण कर सकते हैं। नए युग के क्रिस्टल हीलिंग में lapis lazuli एक पत्थर है जो किसी की मानसिक और आध्यात्मिक स्थिति में बहुत मदद करता है और उन्हें इन श्रेणियों में अधिक शक्तिशाली और मजबूत बनाता है। शायद यही कारण है कि उसके पास इतना मजबूत दिमाग है, जैसे कि वह अपने दर्पण को इतनी मजबूती से और अच्छी तरह से हेरफेर करती है और मैलाकाइट में उसका प्रभुत्व है। वैदिक ज्योतिष में लापीस लाजुली रत्न पर बृहस्पति का शासन है। यह सबसे बड़ा ग्रह है और चेतना की व्यापकता का कारण बनता है और राजयोग, राजकीय भाग्य और प्रचुरता देता है। बृहस्पति गुरु या शिक्षक है और आध्यात्मिक और ज्योतिषीय रूप से बहुत मजबूत है। रत्न का यह आध्यात्मिक आंखें खोलने वाला मन और शरीर को सामंजस्य बनाने में मदद करता है। lapis सत्य और आत्मजागरूकता का एक माध्यम है, इसलिए यदि आप चाहते हैं कि आपके सपनों का अर्थ हो तो इसे अपने तकिए के नीचे रखें और इससे जुड़े। लापीस लाजुली एक गहरे नीले रंग का पत्थर है जो ज्ञान, सच्चाई और आध्यात्मिक विकास से जुड़ा है। ऐसा माना जाता है कि यह बहुतायत और समृद्धि को आकर्षित करने में मदद करता है, साथ ही आंतरिक शांति और सद्भाव को बढ़ावा देता है। लापीस लाजुली किसी की अंतर्ज्ञान और मानसिक क्षमताओं को भी बढ़ा सकता है, जिससे स्मार्ट वित्तीय निर्णय लेना आसान हो जाता है। लापीस लाजुली और आपकी बाईं कलाई पर पहनने के लिए आदर्श है, क्योंकि वे आपके आंतरिक ज्ञान, अंतर्ज्ञान और आध्यात्मिक शक्ति को प्रभावित करते हैं।